हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले जरूर कहना चाहूँगा, आज के दिन आप लोगों ने देखा होगा बहुत सारे वीडियोस यहाँ पे अपलोड हो चुके हैं, नोटिफिकेशन के इशू के कारण वो आप तक नहीं पहुँच रहे, तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया, आप ज़रूर वहाँ पे जाके उनको यहाँ पे स्टडी कर सकते हो। सो दोस्तों, इस वीडियो की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो डेफिनेटली एक ऐसे स्टॉक की हम लोग बात करने वाले हैं। दोस्तों मैं आप लोगों को रिक्वेस्ट करूँगा कि ये स्टॉक आपके पोर्टफोलियो में नहीं रहेगा, क्योंकि दो साल से भी ज़्यादा इस चैनल को हो चुके हैं एंड हमेशा मैंने इस स्टॉक से रिलेटेड आप लोगों को एक ही बात बोली है कि अवॉइड करना है, बट यहाँ पे हम लोगों ने सीखना क्या मिलने वाला है उस चीज़ को स्किप नहीं करना है दोस्तों, जो कि एक बहुत बड़ा लेसन है। बहुत बड़ा मतलब वरना आपका पोर्टफोलियो भी खराब हो सकता है, इसकी गारंटी मैं आपको देता हूँ। सो ये लेसन को आप लोगों ने ज़िंदगी भर भूलना नहीं चाहिए। अगर आपको भूलने की आदत है तो लिख के रखना चाहिए। एंड ये मैं कोई मजाक मस्ती के लिए बात नहीं बोल रहा हूँ, लिटरली आप लोगों को प्रूफ के साथ भी ये चीज़ें दिखाऊंगा। सो यहाँ पे दो चीज़ों को कवर करना है। सबसे पहले एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, उसको हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं, उसको हम लोगों ने स्टडी करना है, राइट। एंड सेकंड जो इंपॉर्टेंट जो चीज़ है वो मेरी तरफ से कि आप लोगों ने ये पॉइंट को कभी भी, मतलब ज़िंदगी में कभी भी इसको भूलना नहीं चाहिए। सो एक एक काम कर लेते हैं। पहले हम लोग न्यूज़ के ऊपर आ जाते हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया कि न्यूज़ ऐसी है कि जो एक उम्मीद थी, बहुत बड़ी उम्मीद की किरण हम लोग कह सकते हैं, वो भी फिलहाल हम हम लोग को यहाँ पे कम होती हुई यहाँ पे देखने को मिल रही है। सो उनके शेयर होल्डर के लिए ख़राब न्यूज़ है, हम लोग ऐसा भी यहाँ पे बोल सकते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। किसी ने फर्स्ट टाइम विजिट किया चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। अगर आप चाहो तो फ्री STOCK MARKETCLASSES को भी फॉलो कर सकते हो, लिंक ऊपर यहाँ पे आई बटन पे या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। सो दोस्तों, सबसे पहले वापस कहना चाहूँगा, सिर्फ कंपनी का नाम देखोगे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है, राइट। जो मैं चीज़ बोल रहा हूँ उसके ऊपर आपका फोकस रहना चाहिए। कंपनी देख लेना क्या गजब की बैलेंस शीट है इसकी। रिजर्व्स छः हज़ार, साढ़े छः हज़ार, समवेयर अराउंड एट थाउजेंड करोड़, साढ़े दस हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा के रिजर्व से, मतलब लगातार बढ़ रहे, अच्छी बात है। लॉन्ग टर्म बोरोइंग, कंपनी के ऊपर एक रुपये का भी कर्जा नहीं है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़। शॉर्ट टर्म बोरोइंग की बात करें फिर भी एक रुपये का भी कर्जा इस कंपनी के ऊपर नहीं है। कैश की बात करें, थोड़ा सा नीचे आ जाते हैं तो कैश एंड कैश इक्विवेलेंट अगर देखेंगे सो ढाई सौ करोड़, अभी लगभग हज़ार करोड़ का कैश है, मतलब full five star balance sheet, reserves बढ़ रहे हैं, कर्जा लॉन्ग टर्म शॉर्ट टर्म दोनों जीरो, कैश भी हज़ार करोड़ का, लगभग पिछले साल से बात करें तो पाँच गुना कैश बढ़ते हुए देखने को मिल रहा है। सो इतनी फाइव स्टार बैलेंस शीट है, बट आप लोगों ने स्टार्टिंग में सुना होगा मैंने क्या बोला कि ये कंपनी मैंने हमेशा आपको दूर रहने के लिए कहा है। खराब नहीं है कंपनी, बट हमारा जो मकसद है मार्केट में आने का, रिटर्न्स मिलने का, वो ही पूरा नहीं होता है। सो ये चीज़ें हम लोगों को कुछ सीखने, जैसे मैंने कहा दो पॉइंट्स है, पहले हम लोग न्यूज़ के ऊपर भी आएंगे, बट ये पॉइंट आपको याद रखना है, धीमे धीमे करके हम लोग आगे यहाँ पे बढ़ने वाले हैं। तो इस कंपनी को मैंने यूजुअली मना किया था, राइट। अगर मैं बात करूँ यहाँ पे कोई प्रमोटर में इशू, बैलेंस शीट में तो कोई इशू नहीं था, फाइव स्टार बैलेंस शीट है।
देन अगर हम लोग बात करें तो देख लेना यहाँ पे प्रमोटर की होल्डिंग बिल्कुल ठीक ठाक है, 66% से ज़्यादा के, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, 69 का 66 हुआ ठीक है, अभी भी 66% प्रमोटर के पास है, कोई दिक्कत नहीं है। फॉरेन इन्वेस्टर्स की अगर हम लोग बात करें तो साढ़े छः परसेंट के आसपास है। डीआईएस की बात करें तो इनके पास तो 22% है, उन्होंने तो लगातार हिस्सा बढ़ाया भी है। एक साल की अगर हम लोग बात करें, पब्लिक की अगर हम लोग बात करें तो समवेयर अराउंड 5% के आसपास हम लोग को यहाँ पे देखने को मिल रही है। एंड वो भी इसीलिए यहाँ पे बढ़ रही है, आप देख सकते हैं यहाँ पे लगातार बढ़ते हुए देखने को मिल रही है। कम तो ज़रूर है, कम इसीलिए क्योंकि प्रमोटर के पास ज़्यादा है, कंपनी खराब नहीं है, राइट। वरना बहुत सारे लोग सोचते हैं ना कि सर आप जो मना करते हैं वहाँ पे पब्लिक बहुत ज़्यादा होती है, यहाँ पे भी ज़्यादा हो सकती है, बट फिलहाल प्रमोटर के पास ही 66 है, आप देख सकते हो यहाँ पे, इसीलिए। वरना पब्लिक की होल्डिंग आप देख सकते हो कैसे यहाँ पे लगातार बढ़ रही है, जबकि कंपनी का परफॉर्मेंस डेली बेसिस के ऊपर ऐसा नीचे जा रहा है, पब्लिक का ग्राफ वहाँ पे बढ़ता ही चला जाएगा, राइट। एंड इसके पीछे का रीज़न भी दोस्तों मैं बताना चाहूँगा, एंड वो है डिविडेंड यील्ड। यस दोस्तों, डिविडेंड यील्ड के चक्कर में बहुत सारे लोग ऐसे स्टॉक में पड़ जाते हैं। सो दोस्तों कंपनी की बैलेंस शीट भी अच्छी थी, प्रमोटर होल्डिंग से लेकर शेयर होल्डिंग पैटर्न भी डिसेंट था, तो कंपनी के नंबर्स में कोई गड़बड़ी रहेगी, देख लेते हैं माइनस में रहेगा। सो कंपनी की अगर हम लोग बात करें रेवेन्यू, तो पिछले क्वार्टर के हिसाब से तो अच्छा परफॉर्मेंस है, ईयर ऑन ईयर बेसिस ठीक ठाक ही यहाँ पे नजर आ रहा है, इन लाइन ही है, सेम ही नजर आ रहा है। देन हम लोग यहाँ पे बात करें नेट प्रॉफिट की, तो नेट प्रॉफिट अगर हम लोग बात करेंगे तो पिछले क्वार्टर से तो थोड़ा अच्छा है, ईयर ऑन ईयर बेसिस जरूर इंपैक्ट है, बट इसका अर्थ ये नहीं कि कंपनी सडनली खराब ही हो गई ऐसा हम लोग लिख के एग्जिट करें, ऐसी कोई बात नहीं है। ये कंपनी जब से शुरू हुई है तब से अभी तक अपने लेवल को ही टच नहीं कर पाई है, मतलब आप अंदाज़ा लगा लेना, इतनी बड़ी कंपनी होने के बावजूद जिसका बैलेंस शीट इतना स्ट्रांग है, जिसके numbers, promoter holding, share holding सब कुछ अच्छा है। मैंने वर्ड्स क्या इस्तेमाल किए, ध्यान से सुनना, जब से कंपनी स्टार्ट हुई थी अगर हम लोग देखने जाए तब से लेके अभी तक कंपनी उस लेवल को प्रॉपरली कैच ही नहीं कर पाई है। सो ये एक बहुत बड़ी चिंता का विषय है जो कि हम लोग को यहाँ पे देखना है। सो एग्जैक्टली मैं कौन सी कंपनी की यहाँ पे बात कर रहा हूँ दोस्तों, उसी के ऊपर अभी हम लोग आ जाते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ कोल इंडिया की। यस दोस्तों, कोल इंडिया की बात करें आज के दिन 31-32% की डिलीवरीज है। एंड कोल इंडिया की अगर हम लोग बात करें, एक बहुत बड़ी उम्मीद की किरण हम लोग कह सकते हैं, एग्जैक्टली तो नहीं था बट प्राइवेटाइजेशन, यस दोस्तों डाइवेस्टमेंट की बात आ रही थी, बट फिलहाल इसको खारिज कर दिया गया है। कोई निजीकरण का कोई यहाँ पे मामला नहीं है, कोई प्राइवेटाइजेशन कोई डाइवेस्टमेंट यहाँ पे होने वाला नहीं है, सीधा सीधा यहाँ पे ये बात सामने आ चुकी है। मतलब एक उम्मीद की किरण थी कि शायद से कि यहाँ पे अगर प्राइवेटाइजेशन डाइवेस्टमेंट की कोई खबर आ जाती है, मतलब सरकार अगर निकल जाती है तो शायद से कंपनी में जोश भर जाए एंड स्टॉक में हम लोगों को जंप देखने को मिल सके, राइट। बट फिलहाल इस न्यूज़ के चलते हम लोग कह सकते हैं कि जो एक होप था वो भी हम लोग को खत्म होते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो कंपनी की अगर हम लोग बात करें 150 पे ये स्टॉक यहाँ पे देखने को मिल रहा है, राइट। इसके हाईएस्ट लेवल की बात करें इलेवेंथ मार्च 169 यहाँ पे देखने को, उसका कोई फर्क नहीं पड़ता है, तो 52 एक हाई तो किसका भी आ जाएगा। हम लोग को यहाँ पे देखना है मेन 150 कोल इंडिया की अगर हम लोग बात करें, ये देख लेना, एक साल की बात करें तो ठीक है, एक महीने की भी बात करें, छः मंथ की बात करें तो हरा निशान है। एक साल जैसे मैंने अभी आपको दिखाया था, यहाँ पे बिल्कुल अच्छा परफॉर्मेंस नहीं है। एक साल की बात करें तो दस परसेंट की गिरावट है। मार्केट जब आसमान छू रहा है, ये कंपनी कंसल्टेशन फेज में चल रही है। लार्ज कैप कंपनी है दोस्तों, ऐसी भी बात नहीं है, ये देख लेना। मैं आपको जो बोला ना कि दो पॉइंट्स देखने, पॉइंट नंबर वन तो न्यूज़ कवर हो गई कि डाइवेस्टमेंट की बात यहाँ पे हो रही थी, पहले न्यूज़ सामने आ रही थी, रूमर्स है ऐसा बोल रहे थे, बट अभी तो कैंसिल ही हो गई वो, राइट। तो शायद से इस कंपनी में एक जान आती तो वो कैंसिल हो गया। अभी हम लोग पॉइंट नंबर टू की बात कर रहे हैं यहाँ पे, एंड वो टू की बात चल रही है। जैसे मैंने कहा कि बैलेंस शीट अच्छी है, कर्जा कुछ भी नहीं है, रिजर्व्स अच्छे हैं, कैश ज़बरदस्त है, कंपनी के प्रमोटर होल्डिंग ज़बरदस्त है, कंपनी के नंबर्स भी देख लिया, रेवेन्यू से लेके नेट प्रॉफिट सब कुछ बढ़िया है, कंपनी लार्ज कैप कंपनी है, सब कुछ है। बट दोस्तों उसके बावजूद पिछले पाँच साल में अगर हम लोग बात करें, कंपनी ने अपने ही शेयर होल्डर का पैसा आधा करके रख दिया है। इसका मतलब समझते हो दोस्तों कि इतने सब कुछ पैरामीटर्स बढ़िया होने के बावजूद भी हम लोग गलत जा सकते हैं। ये सबसे मेन लेसन है, जैसे मैंने कहा ना, इसको भूलना नहीं है। ये क्यों मैं बता रहा हूँ, क्योंकि बहुत सारे लोग आज भी देख रहे हैं कि इतना पैसा एक स्टॉक में लगा देते, सर पैरामीटर्स तो मैंने पढ़ लिया, आप जो बताते हो सेवन पैरामीटर्स, मजा आ गया, इतना प्रॉफिट होता है। नहीं दोस्तों, मैं अभी भी कह रहा हूँ आप लोगों को, ये आपके साथ कभी ना कभी होगा। हर किसी के साथ Stock Market की लंबी जर्नी होती है बॉस। हर बैट्समैन रोज सेंचुरी नहीं लगाता, वो जीरो पे फर्स्ट बॉल पे भी आउट होता है, और ये फेस सबके लाइफ में आती है। तो वो झटका नहीं लगना चाहिए, तो अभी से सुधर जाओ। मैं बार बार कह रहा हूँ, क्या सुधरने का है कि किसी भी स्टॉक में कितना भी वो आपको पसंद आ जाए, भगवान भी आके बोल दे, फिर भी उसमें दस परसेंट से ज़्यादा पोर्टफोलियो, अगर टोटल बात करूँ दस स्टॉक है आपके पास, तो उसके ऊपर नहीं जाना है। नहीं जाना है मतलब नहीं जाना है, आपको कुछ भी हो जाए, चाहे पैसा कम हो गया तो भी चलेगा, क्योंकि अगर जिस दिन आप लोग अटक जाओगे वो एक स्टॉक आपका पूरा पोर्टफोलियो खराब कर देगा। और ये ऐसा इससे पहले भी हो चुका है एंड आगे भी होगा, कोई ना कोई स्टॉक हो ही जाएगा। हमारा इंटेंशन कोई आपका फंसाना नहीं है, राइट। ऐसा बिल्कुल भी नहीं कि आपको मैं फंसाऊं करके, बिल्कुल भी नहीं। बट ये Stock Market की जर्नी आपके सामने, ये देखिए मैक्सिमम चार्ट पैटर्न, ये देखिए आपके सामने ही मैक्सिमम चार्ट पैटर्न मैंने ओपन किया है। अगर 2010 की मैं बात करूँ साढ़े तीन सौ था, उसके बाद थोड़ा सा अच्छा परफॉर्मेंस हुआ, उसके बाद आप देख सकते हो अभी तक वो कंपनी उस लेवल पे ही नहीं है। परसेंट वाइज मैं बात करूँ, ये देखिए सिक्सटी परसेंट डाउन, या फिर अगर आप चाहो तो फिफ्टी सिक्स, ये देखिए साठ परसेंट डाउन ही पकड़ लेना जब से शुरू हुआ था दस साल की अगर मैं बात करूँ तो। तो इससे हम लोगों को क्या सीख मिलती है दोस्तों, मैंने जैसे बताया कि पहली न्यूज़ हो चुकी है, डाइवेस्टमेंट की बात हो रही थी वो कैंसिल हो गई है। अब मैं यहाँ पे बात वापस बता रहा हूँ, कोल इंडिया की मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पे, एंड ये भी कह रहा हूँ कि जो लोग सिर्फ नाम देखते हैं उनको ये चीज़ें सीखने को ही नहीं मिलेगी, राइट। ये कभी भी नहीं करना है। पॉइंट नंबर वन तो मैंने बता दिया डाइवेस्टमेंट से रिलेटेड, वो तो सब कुछ खत्म हो गया फिलहाल, अब ऐसी कोई भी न्यूज़ नहीं है, सरकार ने बोल दिया। बट सेकंड पॉइंट अभी मुझे बताइए इसमें मैं क्या जवाब दूँ। बैलेंस शीट तो बहुत अच्छी है, राइट, प्रमोटर होल्डिंग अच्छी है, ऐसी कोई नज़र नहीं आए कि प्रमोटर भाग रहे, राइट। उसी के साथ साथ नंबर्स भी कंपनी के ठीक ठाक है यार, इतना खराब नहीं है कि कंपनी की हालत ऐसे हो।
तो ये सबसे बड़ी सीख है हम लोगों को याद रखना कि पोर्टफोलियो में आपको कितना भी शेयर अच्छा लगे, दस शेयर अगर आप लोग यहाँ पे रखते हो तो मेक श्योर कि किसी स्टॉक को इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंस मत देना कि वो आपके बाकी नौ स्टॉक का मेहनत खा जाए। और ये हमेशा याद रखना है, एंड ये गलती हमेशा Retail investor से होती है, जो बड़े लोग रहते हैं ना, fund manager and all that, mutual fund के बाद वो बड़ा उनके पास रूल्स ही रहते हैं, कुछ रूल्स उनको फॉलो ही करने होते हैं, एक स्टॉक को ज़्यादा प्रेफरेंस नहीं देना है, हेज करके चलना है एंड ऑल दैट। मैं Retail investor की बात करूँ जो खुद का पोर्टफोलियो खुद मैनेज करने की कोशिश करते हैं उनको बता रहा हूँ। ये सबसे बड़ी सीख है आप लोगों के सामने अभी मैंने यहाँ पे रखी हुई है। एंड ऐसे कुछ और भी चीज़ें मैं आप लोगों को सिखाऊंगा। कल के दिन के भी बात करें तो कल छुट्टी है तो और एक ऐसे एग्जाम्पल मैं आपके सामने यहाँ पे लेके आऊँगा। सो ये चीज़ें भूलनी नहीं है बॉस। ये जो मैं बताता हूँ ना आप लोगों को कि इवन दो वो स्टॉक आपके पोर्टफोलियो में नहीं, मैंने इससे पहले भी बताया आपको, बहुत बार बताया, जो पी एस यू स्टॉक्स रहते हैं उनको मैं अवॉइड करता हूँ। बट ये देखिए यहाँ पे कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, बट फिर भी मतलब नंबर से लेके सब कुछ पैरामीटर बढ़िया होने के बावजूद कंपनी इतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं दे रही है। एंड इस पॉइंट को आप लोगों ने बिल्कुल भी स्किप करना नहीं चाहिए। सो ये बहुत बड़ी सीख है दोस्तों, जो कि आप लोग देख सकते हैं। हाँ, हम लोग कह सकते हैं कि इनका बिजनेस आप देख सकते हैं, कोल का बिजनेस अभी उस लेवल का नहीं है। अगर हम लोग अभी बात करें, अभी इलेक्ट्रिक व्हीकल की बात आ रही है, इतना हम लोग आगे बढ़ चुके हैं। सो ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बनता है कि सिर्फ नंबर देख के और सब कुछ देख के काम नहीं चलता है। जो वॉरेन बफे जी ने कहा है ना कि फ्यूचर भी आप लोगों को प्रेडिक्ट करना आना चाहिए। आज हम लोग कहाँ पे बैठे हैं, यहाँ पे अगर मैं बात करूँ, ये देखिए यहाँ पे टाइमलाइन रहती है ना, दो हज़ार बारह, सोलह, ट्वेंटी। सो दो हज़ार बारह, सोलह, ट्वेंटी की अगर हम लोग बात करें, अभी फॉर एग्जांपल यहाँ पे पकड़ लेते हैं दो हज़ार बीस है, तो आप लोगों ने यहाँ पे दस साल दो हज़ार तीस का सोचना चाहिए। उस कंपनी का बिजनेस मॉडल इतना दिमाग पे प्रेशर डाल के, दिमाग लगा के उसके बाद फैसला लेना होता है कि कौन सा स्टॉक खरीदना है कि नहीं। सिर्फ नंबर्स देख के कुछ नहीं चलता। ये देखो नंबर तो यहाँ पे भी बढ़िया है। सो ये जो सीख है ना दोस्तों, उसको भूलना मत ज़िंदगी में, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे ये चीज़ें आप लोगों को ज़रूर सिखाएगी बहुत सारी चीज़ें। सो अगेन कहना चाहूँगा, ये कोल इंडिया से रिलेटेड वीडियो, जैसे मैंने कहा न्यूज़ कवर हो चुकी है, डाइवेस्टमेंट कोई बात नहीं यहाँ पे, राइट, बहुत ज़्यादा रिपीटेशन हो चुका है, बट आपके दिमाग में जाना चाहिए, इसलिए मैं वो रिपीट करते रहता हूँ। एंड जो सेकंड चीज़ है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वो कैसी लगी ज़रूर कमेंट सेक्शन में आप चाहो तो यहाँ पे बता सकते हो, राइट। अगर गलती कर रहे हो यहाँ पे कि बहुत ज़्यादा एक स्टॉक में पैसा लगा के बैठे हैं, तो मैनेज कर लेना, कैसे भी कर लेना, उसको दस परसेंट के आसपास लेके आना, लॉस में मत निकाल लेना, बट प्रॉफिट होगा तो ले लेना, बट दस परसेंट के आसपास ही रखना, इवन दो कितना भी बढ़िया हो, राइट। आपकी मर्जी, हर एक की अलग अलग स्टाइल होती है। कुछ लोग सिंगल डबल खेल के सेंचुरी लगाना पसंद करते हैं, कुछ लोग बोलते हैं ना ज़बरदस्त सिक्स फोर लगा के, वो आपकी, आप कौन से टाइप के investor हो उस पर डिपेंड करता है। बट एक एवरेज investor की बात करें, Retail investor, तो उनके लिए ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट था, जो कि यहाँ पे मैंने बता दिया है। सो ज़रूर हम लोग कह सकते हैं जो उम्मीद की किरण थी कोल इंडिया के शेयर होल्डर के लिए, जो इतने टाइम से परेशान हो चुके हैं कि प्राइवेटाइजेशन की न्यूज़ आएगी, यहाँ पे जंप आएगा, क्योंकि बैलेंस शीट नंबर सब कुछ बढ़िया है। सो वो भी फिलहाल हम लोग कह सकते हैं, जो बोलते हैं ना दिल के अरमां आंसू में बह गए, वैसे ही चीज़ हम लोग को यहाँ पे होते हुए देखने को मिल रही है। देख लेते हैं फ्यूचर में इससे रिलेटेड कोई न्यूज़ आती है या नहीं। सो आई आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर कर देना। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।